हेलो दोस्तों स्वागत आपका हमारी यूटूब चैनल भारती कम्पूटर क्लासस में तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं टैली क्या है हमें टैली क्यों सिखनी चाहिए इसे सीखने से आपको क्या फायदा होगा तो ये सारी चीज़े हम जानने वाले हैं इस वीडियो में लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे यूटूब चैनल पर नए हैं तो प्लीस हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे तो चलिये बात करते हैं टैली क्या है। ठीक है टैली एक अकांटिङ साफटियर है जो आपके टे-टे-टेकल एंजिन को रिकॉड करता है जहां पर आप अपने बिजनिस का सारा हिसाब हिताब रखते हैं। टैली एक भहु कार्यात्पक सॉफ्टेयर है जो आपका inventory management, accounting, payroll preparation, billing, banking, tax session और भी कैसारे काम करता है आज कल हर बड़ी company का अपना एक सॉफ्टेयर होता है जिसमें वे अपना accounting work करते हैं टैली small और medium अकार की सभी व्यवशाइक company द्वारा उप्योग के जाने वाला एक सॉफ्टेयर है टैली भारत में सबसे ज़्यादा इस्तिमाल होने वाला सबसे low pre accounting सॉफ्टेयर में से एक है तो आपने देखा होगा पुराने जमाने में आपने movies में भी देखा होगा पुराने जमाने में क्या होता था जो business का हिसाब पिताब रखता था तो वहाँ उसके लिए मुणीम जी बैठा करते थे जो सारे बिजनिस का जो भी हिसाब पिताब होता था वो लिखा करते थे क्योंकि बिजनिस का लाब और हानी तभी पता चल पाएगा जब आपने ये सारी चीजे नोट करी होंगी आपको पता हो कि आपने क्या बेचा है, क्या खरीदा है, क्या चीज बेजने से आपको फाइदा हो रहा है और आपको किस से पैसे लेने हैं, आपने किस को पैसे देने हैं तो ये सारी चीजे आपको जरूर लिखनी होगी और पुराने जमाने में ये सारी चीजे लिखने के लिए हम इस्तमाल करते थे इसका यानि बही खाते का और अब इस बही खाते की जगा हम यूज करते हैं अकांटिंग सॉप्टेर जिसका नाम है टैली टैली ही नहीं और भी कई accounting software होते हैं जो आप यूज़ कर सकते हएं जिसमें आप अपने business का सारा landeern कर सकते हैं तो यह सारी चीजें हम घर पर भी करते हैं जैसे आप घर अपने घर का हर महीने का budget बनाते हैं कि हमको इस महने का ये rent देना है इस महने का, बिजली का will देना है दूत का will देना है तो ये सारी चीजे क्या होती हैं आप अपने घर पे भी maintain करते हैं लेकिन वही चीज़ आप अपने business का अगर आपको हिसापिता mitä maintain करना होगा तो आप अपने tally software से कर सकते हैं तो tally software की मदद से आपका काम बहुत सरल हो जाता है बस आपको अपने जो भी transactions हैं जो भी लेंदेन हैं उनकी entry tally में करनी होती है और बाकी सारा काम आपका accounting software खुदवाखुद कर देता है जैसे आपकी profit and loss की report निकालनी हो balance sheet निकालनी है और भी कई सारी चीजे tally खुदवाखुद कर देता है तो ये एक introduction था tally ERP9 का कि tally क्या होती है tally से आपको क्या-क्या फाइदा होता है तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छे से समझ आ गई होगी कि tally क्या होता है tally से आपको क्या फाइदा होता है तो वीडियो देखने के लिए धन्यावाद